सबसे पहले मैंने लिया है डेढ़ कप दही और उसके अंदर डाल देंगे चार चम्मच बेसन। अच्छे से फेंट लेना है। हल्दी, लाल मिर्च, अजवाइन और पानी डाल के अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब ऑयल में डाल देंगे जीरा, सौंफ, मेथी, सरसों, हींग, हरी मिर्च, ग्रेटेड अदरक और करी पत्ता। इसके अंदर प्याज ऐड करके फ्राई कर लेना है। अब डाल देंगे दही वाला मिश्रण। अब एक बॉल में डालेंगे बेसन, हींग, हल्दी, अजवाइन और जीरा पाउडर, नमक। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसे बहुत अच्छे से फेंटना है। अब इसे पकोड़ा बना लेना है। हमारा पकोड़ा एकदम परफेक्ट फुली फुली बनी है। इधर हमारा जो करी है वो भी अच्छे से तैयार हो गया है। इसमें पकोड़ा ऐड कर देना है और ऐड करना है थोड़ा सा नमक। अब एक पैन में डालना है ऑयल, सरसों, सूखी मिर्च और लाल मिर्च पाउडर। अब पकोड़े वाली करी के ऊपर तड़का लगा देना है। सॉफ्ट सॉफ्ट फुली फुली पकोड़े करी है बिल्कुल रेडी।